अगर दोस्तों आप हमारे पहली बार इस चैनल पे विजिट हुए हैं तो इस वीडियो के नीचे आपको एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन मिलेगा। उसे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके हमें सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाली हर जानकारी फ्री में आपके पास पहुंचती रहे।
नमस्कार दोस्तों, कैसे करें डॉट कॉम में आप सभी का स्वागत है और आज हम लोग बात करने वाले हैं स्टेट बैंक बडी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, हम लोग बात करेंगे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी SBI की बड़ी सर्विस के बारे में, जो कि एक खास ऐप है जिससे हम पैसे का लेन देन जो है वो कर सकते हैं। तो स्टेट बैंक बडी से जो है वो आप अपना एक वर्चुअल एटीएम कार्ड या फिर कार्ड जो है वो क्रिएट कर सकते हैं, जिससे आप कहीं पर भी पेमेंट करना चाहें तो पेमेंट जो है वो कर सकते हैं, ताकि जो है वो आपको अपना ओरिजिनल एटीएम कार्ड या फिर डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड का नंबर जो है वो ना देना पड़े और ऐसे में जो वो आप यूज़ कर सकें स्टेट बैंक कार्ड को। तो कैसे जो वो आप अपना virtual card प्राप्त कर सकते हैं, तो आज हम लोग इसी बारे में जानकारी जो वो देने वाले हैं। तो आप ऐसी ही जानकारी जानना जानना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक जो वो देखते रहिए और सीख लीजिए कैसे करें। सबसे पहले तो आपको जो है वो लाइक कर दीजिए इस वीडियो को और घंटी के आइकन को दबा लीजिए अगर आपने सब्सक्राइब किया हुआ है तो, और सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो कर लीजिए। सबसे पहले अभी जो वो हमें ओपन करना होगा हमारा स्टेट बैंक बडी ऐप, जैसा आपके सामने बिल्कुल हम लोग जो वो दिखा रहे हैं। तो यहाँ पर जब वो आपको आपके अकाउंट में जब वो लॉगिन कर दिया जाता है, लेकिन आपसे पासवर्ड जब वो आपका पूछा जाता है तो आप जब वो अपना पासवर्ड जब वो एंटर कर लीजिए और लॉगिन पे क्लिक कर दीजिए। लॉगिन पे क्लिक करते ही आपके सामने प्रोसेसिंग कंप्लीट होगी, रिक्वेस्टिंग जो वो चल रही है इस समय प्रोसेसिंग की। तो यहाँ पर जब आपको इस स्क्रीन के अंदर काफी सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे प्रोसेसिंग कंप्लीट होने के बाद। तो जैसे ही आपके सामने जो वो ऑप्शंस ओपन हो जाते हैं, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा एक पे विद बडी कार्ड। तो आपको जो वो बडी कार्ड का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ से जो वो बडी कार्ड से जो वो पेमेंट्स कर सकते हैं। तो आप इसको जो वो पे विद बडी, बडी कार्ड्स का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक कर लीजिए। आपकी जो वो डिटेल्स दिखाई जाएगी आपके सामने, बिल्कुल आप जो उसको अगर एडिट करना चाहें तो एडिट कर सकते हैं, लेकिन रिक्वेस्ट न्यू कार्ड करना चाहें तो रिक्वेस्ट न्यू कार्ड पर क्लिक कर दीजिए। आपको पिन जो है वो कंफर्म करने के लिए कहा जाएगा स्टेट बैंक बडी का, जो आपने सेट किया हुआ है बिल्कुल वही वो डाल दीजिए और कंफर्म पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद जब आप देखेंगे your buddy card has been created successfully, आप ओके कर दीजिए। तो यहाँ पर जब आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस दिखाए जाएंगे, आपको मैसेज भी जो वो प्राप्त हो जाएगा। आपको व्यू कार्ड का ऑप्शन मिलेगा, ब्लॉक कार्ड का ऑप्शन मिलेगा, आपको सारे जो वो ऑप्शंस मिलेंगे। हर बार आपको जो वो पिन आपका डालना होगा और वहाँ पर जब वो व्यू कार्ड पे क्लिक करके पिन डाल करके जब आप ओके कर सकते हैं व्यू कार्ड पे क्लिक करने के बाद। तो यहाँ पर जो आपको आपके कार्ड की पूरी डिटेल जो है वो दिखा दी जाएगी। आपके कार्ड के ऊपर नाम क्या लिखा हुआ है, आपका सीवी वी कोड जो है वो क्या है, यहाँ पर जो वो डेबिट कार्ड की एक्सपायरी डेट क्या है, कार्ड का नंबर क्या है, पूरी की पूरी डिटेल मिल जाएगी। और इसके जरिए जो है वो आप आसानी से ऑनलाइन कोई भी पेमेंट जो है वो कर सकेंगे। और यहाँ पर सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि आपको जो वो आपके ओरिजिनल डेबिट कार्ड की जो वो जो डिटेल है वो गुम होने के चांसेस जो वो नहीं रहेंगे। तो उम्मीद है दोस्तों आप लोग जान पाए होंगे कि कैसे जो वो हम लोग स्टेट बैंक बडी से आसानी से जो वो एटीएम कार्ड या फिर डेबिट कार्ड या फिर कुछ भी किसी भी तरह का एक नॉर्मल कार्ड जो है वो डिजिटल कार्ड बना सकते हैं, जिसे बडी कार्ड के नाम से जानते हैं। तो अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो लाइक बटन दबा दीजिए, शेयर बटन पर क्लिक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा इस जानकारी को। और इसी तरह हमारे साथ बने रहिए दोस्तों और सीखते रहिए कैसे करें।
दोस्तों।